बराबर की लड़ाई करता है। आप ऐसे मत सोचो कि वो मुझसे डर जाता है। सीरियसली आपको पता है वो डर जाता है, इतना चिल्लाता है। और डेली तो ऐसा नहीं होता है ना, कभी कभी ऐसा होता है। मुझे अपनी खुद की गाड़ी का नंबर नहीं पता क्या है, मैं बस ड्राइव करती हूँ। इंस्टू प्लीज मत कर। Hey cuties, good morning and welcome back to my new vlog. देखो दोपहर की धूप कितनी प्यारी लग रही है, मतलब दोपहर की हो सुबह की हो, इस मौसम में धूप तो इतनी ज्यादा प्यारी लग रही है ना, ऐसा मन कर रहा है धूप कभी जाए ही ना। लेकिन क्या करें, सिर्फ एक या दो घंटे के लिए धूप आती है, तो मैं यहीं बालकनी में ही खड़ी हो जाती हूँ, मतलब अंदर ही रूम के पर्दा खोल के खड़ी हो जाती हूँ। तो भाई अभी बज रहे हैं दोपहर के साढ़े तीन और घर में आज कोई भी नहीं है, सब लोग गए हैं शूट पे। आज Rachit का शूट है स्कूल में, मतलब स्कूल की वीडियो नहीं है, कुछ अलग है। आज तक किसी ने भी ऐसी वीडियो नहीं बनाई है, ना मैंने ना Rachit ने कभी पहले, ना ही किसी और यूट्यूबर ने मे बी। तो आज बहुत ही अच्छा शूट हो रहा है Rachit का, और कास्ट में बहुत सारे लोग आए हुए हैं, मतलब बहुत सारे, बहुत सारे, बहुत भीड़ लगी हुई है। दो गाड़ी यहाँ से गई है और डायरेक्ट कई लोग स्कूल में डायरेक्ट पहुंचे हुए हैं। और मैं आज घर पे अकेले हूँ, मतलब मैं और हेमंत भैया। तो मैं भी जाने वाली थी बट मेरा कोई सीन नहीं था। Rachit ने बोला तू सो जा, तेरी नींद पूरी नहीं हुई है, तू रेस्ट कर। तो मैं अभी सोकर उठी हूँ। वैसे तो मैं सात बजे उठ गई थी, लेकिन फिर से सो गई, सबको भेज के, सबको नाश्ता वाश्ता करवा के सबको भेज दिया था, फिर से मैं सो गई। तो अभी मैं तीन बजे उठी हूँ, अभी मुंह धोया है, ब्रश किया है, थोड़ा सा रेडी हुई हूँ। मैं भी स्कूल ही निकलने वाली हूँ, बट उससे पहले काफ़ी कमेंट्स है, काफ़ी कमेंट्स है, ये देखो दीदी क्यू एंड ए वीडियो बनाओ, दीदी क्यू एंड ए वीडियो बनाओ। तो मैंने सोचा स्कूल जाने से पहले कुछ क्वेश्चन के रिप्लाई दे देती हूँ, क्योंकि काफ़ी लोगों के कमेंट्स हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। भाई पहला कमेंट है आयुष चौरसिया का, प्लीज Sibbu दी वीडियो बनाओ, क्यू एंड ए वीडियो बनाओ प्लीज दी। तो क्यू एंड ए बना रही हूँ, बना रही हूँ, ज़्यादा तो नहीं पर हाँ बना रही हूँ आज। फर्स्ट कमेंट मैंने जो सिलेक्ट किया है, ऐसे कमेंट आया था, Sibbu दी आपने तो बोला था कि तीन बजे वीडियो पोस्ट करूंगी और अभी तक पोस्ट नहीं हुई, क्यों, रिप्लाई करो प्लीज़, कमेंट पिन करो। तो भाई ये पिछली वीडियो के, मतलब पिछले व्लॉग के, जब मेरी वीडियो पब्लिश नहीं हुई थी उस पर ये कमेंट आया था। बट देखो यार, कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि हम चाहते हैं कि इस टाइम कर देंगे, एकदम हंड्रेड परसेंट श्योर होते हैं कि बस हो ही जाएगी आज तो पोस्ट, बट कुछ हो जाता है ऐसी सिचुएशन की पोस्ट नहीं हो पाती। बट मैं इन्फॉर्म भी कर देती हूँ कि यार सॉरी हो नहीं पाया, ये रीज़न था इसलिए हो नहीं पाया। तो उस चीज़ को आप लोग भी अंडरस्टैंड किया करो कि हाँ भाई मैं भी इंसान हूँ, कोई वो भगवान तो होने कि बस एक बार बोल दिया तो हो ही जाएगा, लेकिन मैं इन्फॉर्म कर देती हूँ कि भाई नहीं हो पाएगा। जिस दिन मैंने कम्युनिटी पोस्ट डाली थी, उस दिन ये वीडियो नहीं आई थी जो मेरे मेन चैनल की है, लेकिन उसके नेक्स्ट डे आ गई थी। मैंने रीज़न बता दिया था कि Rachit की तबीयत खराब है, इस वजह से पोस्ट नहीं हो पाई वीडियो, फाइनल उसी को करनी होती है, ये रीज़न था। और मेरी वीडियो बिल्कुल ही फाइनल थी। बाकी आप सबने देख ली होगी, जिसने नहीं देखी है जाके देख लेना और कमेंट ज़रूर कर देना। नेक्स्ट कमेंट है प्रभव गुप्ता का कि Rachit भैया की BMW Z4 का नंबर क्या है, प्लीज़ रिप्लाई। भाई वो तो मुझे भी नहीं पता, मुझे अपनी खुद की गाड़ी का नंबर नहीं पता क्या है, मैं बस ड्राइव करती हूँ, मुझे नंबर वंबर नहीं पता ना अपनी कार का, मेरे पास जो एक्सेंट है, ना ही Rachit की XUV का, ना ही Z4 का, ना ही टिगोर का, ना टियागो का, ना टार्जन का, मुझे किसी का भी नंबर नहीं पता। बट ये बहुत अच्छा सवाल था तो मुझे लगा, मैंने कई बार सोचा कि यार एक बार नंबर याद करूँ, कुछ ट्रिपल वन करके है, सारी गाड़ियों का सेम है, तो मुझे पता नहीं है, बाकी मैं देख लूंगी क्या नंबर है। गाड़ी वाड़ी के शॉर्ट्स ऐसे व्लॉग में रिकॉर्ड होते रहते हैं यार, तो ये चीज़ तो आप, आपको पता होनी चाहिए, लेकिन आपको कैसे पता होगी, मुझे खुद ही नहीं पता है। चलो कोई नहीं, मैं देख लूंगी क्या है उसकी गाड़ी का नंबर, फिर मैं बता दूंगी। वैसे मैं भी Rachit के व्लॉग में मैंने देखा था यार कि वो आप लोगों को सरप्राइज देना चाहता है और उसने आप लोगों से क्वेश्चन किया है कि आप बताओ, गेस करो क्या हो सकता है। तो मैं उसका मतलब कैसे ऐसे भांडा फोड़ दूं, उसका सरप्राइज सारा खराब कैसे कर दूं, तो नहीं, मैं नहीं बताऊंगी पता करके भी। नेक्स्ट कमेंट है वर्मक करके, दीदी थाईलैंड से जो क्लोथ शॉपिंग किए थे वो कब दिखाओगे? दिखा दूंगी यार, कभी ना कभी तो दिखा दूंगी, डेली डेली व्लॉग आते रहते हैं, कभी दिखा दूंगी, ऐसा कुछ नहीं है। ज्यादा कुछ नहीं लिया था, दो चार लिए थे, मतलब जितने भी लिए थे काफी कॉस्टली थे, वो कम क्वांटिटी में है बट ज्यादा कॉस्ट के हैं, तो मैं दिखा दूंगी एक एक करके। या फिर मैं सोच रही हूँ कि मैं शॉर्ट्स स्टार्ट करूँ, मैंने बीच में स्टार्ट तो किया था बट फिर स्किप कर दिया, मैं दिखा दूंगी, don't worry, जल्दी दिखाऊंगी। भाई एक कमेंट आया है, अ, Sibbu के आगे Rachit भैया बोल नहीं पाते, Sibbu जो है Rachit भैया डर जाते हैं। सीरियसली आपको पता है वो डर जाता है, इतना चिल्लाता है, सा-, इतना बराबर की लड़ाई करता है, आपको पता है। बस काफी चीजें रिकॉर्ड नहीं हो पाती। पूरे दिन के 24 घंटे में यार सिर्फ आप 10-15 मिनट, 8 मिनट, 12 मिनट इतने, इतनी ही हमारी लाइफ देखते हो, उसके अलावा भी तो बहुत चीजें होती हैं। बराबर की लड़ाई करता है, आप ऐसे मत सोचो कि वो मुझसे डर जाता है या मैं उससे डर जाती हूँ। इक्वल की टक्कर होती है, वो एक बोलता है मैं चार बोलती हूँ, मैं चार बोलती हूँ तो वो आठ बोलता है। तो ऐसे मत बोलो कि मेरे से वो डरता है या उससे मैं डरती हूँ, बराबर की लड़ाई होती है। हाँ भाई इंस्टू है ना, इंस्टू तो मेरी साइड लेगा। भाई नेक्स्ट कमेंट है हैंडमेड आइटम ने, ये कैसा नाम है यूज़र नेम जो भी हो। तो इन्होंने कमेंट किया है कि फ़र्स्ट कमेंट दी, आप दोनों ने ही बहुत काम किया है बट ऐसे लड़ा मत करो। तो सो क्यूट देखो, ये होते हैं कमेंट्स उन्होंने समझा और बोला कि आप दोनों ने ही काम किया है। ये होते हैं इक्वल वाले कमेंट मतलब तुम तो यार मेरे को ही बुरा बोलने लग जाते हो, ऐसे थोड़ी ना होता है। Thank you so much handmade it's item मतलब जो भी यूज़र आईडी होगी। नेक्स्ट कमेंट है, पता नहीं क्या नाम है। इनका कमेंट है, यार सुनो, अगर तुम लोगों को व्लॉग डालना है तो एक टाइम पे डालो, वरना मत डालो। पूरा दिन वेट करो कि व्लॉग कब आएगा कब आएगा, और जब आता है तो एक दूसरे का हट हटा के डाल देती हो, ऐसा कुछ कमेंट है। तो भाई इतना गुस्से वाला, इतना रूड कमेंट। देखो मैं बताती हूँ क्या होता है, हमारी टाइमिंग फिक्स नहीं हो पा रही है काफ़ी टाइम से। हमें सिर्फ व्लॉग ही चैनल हम नहीं चलाते हैं, हम सिर्फ डेली व्लॉगिंग ही नहीं करते हैं, हमारे पास और भी काम होते हैं। जैसे मेन चैनल है उसकी स्क्रिप्टिंग करनी होती है, बहुत काम होता है, मैं आपको कैसे एक्सप्लेन करूं, बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। सिर्फ हम व्लॉगर ही नहीं है कि भाई सारा दिन अपना जो भी एक्टिविटी करी रिकॉर्ड किया और अपलोड कर दिया, ऐसा नहीं होता। हमारे पास और भी काम होते हैं, इसलिए सिर्फ टाइमिंग नहीं हो पाती। जिस दिन हमारे पास काम नहीं होता, हम फ्री रहते हैं, उस दिन देखो सुबह जल्दी आ जाता है, नौ बजे, दस बजे, ग्यारह बजे। लेकिन अभी अभी कुछ टाइम से हम शाम को ही डाल रहे हैं, मतलब मैं डाल रही हूँ। और Rachit का भी जैसे मैंने बताया शूट करने गया है, इसकी स्क्रिप्टिंग में ही उसको बहुत ज़्यादा टाइम लग गया, उसके पास भी बहुत सारे काम थे, फिर शूट के अरेंजमेंट्स करने में बहुत टाइम लग गया, कभी इधर जाना पड़ रहा है, कभी उधर जाना पड़ रहा है, तो दिन यूं पता नहीं कब निकल जाता था। नींद भी पूरी करनी पड़ती है क्योंकि बिना सोए हम ऐसे काम कर नहीं सकते हैं, तो इसलिए टाइमिंग हो जाती है। और रही बात एक दूसरे का व्लॉग डालने के लिए, मैंने कभी भी Rachit का व्लॉग नहीं डाला है, मैंने हमेशा अपना खुद का रिकॉर्ड किया है, सिर्फ एक बार के अलावा। सिर्फ मैंने ऐसा एक बार किया था क्योंकि मैं चाहती थी कि स्ट्रीक ना टूटे टूटे, कुछ ना कुछ तो चैनल पे आना ही चाहिए, तो मैंने वही डाल दिया क्योंकि उस व्लॉग में मैं भी थी, अगर नहीं होती तो मैं नहीं डालती। हाँ, Rachit ऐसा अक्सर कर देता है क्योंकि वो मुझसे ज़्यादा बिजी रहता है, उसको बाहर भी जाना पड़ता है। मैं तो कभी-कभी आलस कर जाती हूँ कि नहीं यार मैं, मैंने ये नहीं किया, मुझे घर पे रहना है, तो इसलिए मैं बना लेती हूँ, वो नहीं कर पाता तो इसलिए वो मेरा डाल देता है, कभी विनय का डाल देता है। आज भी शायद उसने विनय का ही डाला है क्योंकि मैंने बताया ना वो कर नहीं पाया था कुछ भी रिकॉर्ड। एक तो या तो कई सारे रीज़न होते हैं, या फ़ोन चार्ज नहीं है, फ़ोन स्विच ऑफ पड़ा है और ब्लॉग तो डालना ही है, अभी बनाऊंगा, एडिट करूंगा, फिर डालूंगा, तो सिर्फ़ एक ये रीज़न होता है कि Rachit ऐसा कर देता है। और डेली तो ऐसा नहीं होता है ना कभी कभी ऐसा होता है, हमेशा नहीं होता है तो उस चीज़ को आप लोग समझो। गाइस देखो, आज के लिए इतना ही, क्योंकि अभी मैंने बताया मुझे जाना है स्कूल के शूट पे। एक बार देख लूँ, Rachit को कुछ हेल्प की ज़रूरत तो नहीं है, वैसे वो कर ही लेगा बट फिर भी वहाँ पे चली जाऊँ, काफ़ी सारे लोग आए हैं, अकेला बंदा अगर इतने सारे कास्ट के साथ शूट करता है तो वो परेशान हो जाता है। बाकी मेरी चाय आ गई है, मैं चाय पी लेती हूँ। इंस्टा मत कर मत कर मत कर! इंस्टू प्लीज़ मत कर! शांत हो जा, शांत हो जा। बस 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 बस। भाई देख लो, ये ऐसी परेशान करता है बीच में। भाई मैं प्रॉपर क्यू एन ए बैठ के बनाऊँगी, लेकिन अभी टाइम नहीं मिल पा रहा है बिल्कुल भी। एक दो दिन में ले आऊँगी पक्का, और वो थाईलैंड के कपड़े भी दिखा दूँगी, क्या मैंने क्या शॉपिंग करी थी। अभी मैं स्कूल निकल रही हूँ, स्कूल जब पहुंचूँगी वहाँ सबसे मिलवाऊँगी, सबका ब्लॉग बनाऊँगी, वो आपको देखने को कल मिलेगा। अभी फ़िलहाल इतना ही मेरे को बस इन्फॉर्म करना था, क्योंकि मैंने आज कुछ भी नहीं, ज़रा सा भी मैंने आप लोगों से अट्रैक्शन नहीं की थी, तो सोचा थोड़ी बहुत बातें कर लेती हूँ और थोड़े बहुत डाउट्स क्लियर कर देती हूँ। चलो guys, bye bye, love you, like comment share subscribe सब कुछ कर देना, और कल मिलते हैं एक अच्छे ब्लॉग के साथ, क्योंकि अभी मैं निकल ही रही हूँ स्कूल में, वहाँ पे सबसे मिलवाऊंगी तो आपको अच्छा लगेगा। Bye bye, love you.